आपके बाद आपके परिवार का क्या होगा कौन उनकी देखरे करेगा उनके विद्धिय जिम्मेदारिया कौन उठाएगा ये कुछ ऐसे सवाल है जो सब के जहन में जरूर उठते होंगे इसलिए मनिगुरू के इस खास शो में हम ऐसे ही सवालों के जवाब देने की कोशिश करते हैं जिससे आपका परिवार सुरक्षित हो और आप खुल के जी सकें और आज भी हम कुछ ऐसे ही सवालों को अपने शो में शामिल कर रहे हैं जिनका जवाब देने के लिए हमारे साथ आज हैं इंडिया फर्स लाइफ इंशॉरंस के मोहित रोचलानी मोहित आपका बहुत स्वागत है मनिगुरू के आज के इस खास शो में कैसे हैं आप तन्यवाद स्वाती मैं बिल्कुल ठीक हूँ आल राइट मोहित कई दर्शकों ने हमें सवाल भेजे हैं जिनका जवाब हम आपसे जरूर जानेंगे लेकिन ये सिलसिला शुरू करने से पहले आपको सवाल भेजने का तरीका भी बता दें आप अपने सवाल हमें मेल के जरीए भेड़ सकते हैं और इसके लिए हमारा इमेल आईटी है मनिगुरू अड़्ट जीमीडिया डॉट एसलग्रूप डॉट कॉम साथी SMS के जरीए भी आप अपना सवाल भेड़ सकते हैं आपको लिखने ना है इन्शॉर आइन एस यू आर इ अपना सवाल लिखे फिर हमें 57575 पर भेज दीजिए ये तरीका है अपने सवाल मनिगुरू में हमें भेजने का आल राइट चलिए सवाल जब आपका सिलसिला शुरू करते हैं मोहित आपके साथ और पहला सवाल हमारे पास फिरोज पूर से कमलेश जी का आया है इन्होंने अपने बारे में बताया है कि इन्हें अपनी मा के लिए एक मेडिकलेम पॉलिसी चाहिए जिनके उम्र साथ साल है इनकी मा को डाइबटीज भी है मेडिकल कंडिशन है जिसका इन्होंने जिक्र किया है तो क्या डाइबटीज वालों के लिए पॉलिसी मिल सकती है क्या डाइबटीज की वज़़े से प्रीमियम पर कोई असर पड़ेगा और कमलेश का जो सवाल है और कई दर्शकों का ऐसा सवाल हमारे पास आता है मोहिट जिसमें एक तो सीनियर सिटिजन पेरेंट्स होते हैं और उनकी कोई मेडिकल कंडिशन होती है ऐसे स्टेज पर अगर कोई मेडिकल पॉलिसी लेता है मेडिकलेंब पॉलिसी लेता है तो प्रीमियम के लिहाज से कितना ज्यादा चुकाना पड़ जाएगा जी सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि हेल्थ प्लांस जो आजकल मार्केट में हैं उसमें बहुत सारे विकलप आ गये है और उस उन विकलपों में इविन इंशोरेंस कंपनीज जैसे Life Insurance, General Insurance और Health Insurance कंपनीज ये तीनों कंपनीज जो हैं उनके पास हेल्थ प्लांस हैं विकलप बहुत हैं कमलेश जी के पास चूज करने के लिए जैसा कि इन्होंने बताया है कि इनकी माता जी 60 साल की हैं और डाबिटिक हैं तो कुछ प्लांस अविलेबल हैं मारकेट में, कुछ कंपनीज के पास जिसमें ये कवरेज है लेकिन कुछ चीजों का इसमें ध्यान रखना बहुत जरूरी है जब आप एक हेल्थ प्लान लेने जाएं कमलेज जी उसमें से दो बातें बहुत आपको गौर से देखनी होंगी पहली कि जो भी आप हेल्थ प्लान ले रहे हैं उसमें कितने रोग या कितने डिजीज कवर्ड हैं और उसमें क्या कुछ कंडिशन्स हैं तो ये आपको गौर देना होगा और डियाबिटीज जैसे आपने बताया आपके माताजी को है तो इसको डिस्कलोज करने के बाद कुछ कंपनी जिसमें वेटिंग पीरिड देंगी इसका मतलब ये है कि एक साल से लेके चार साल तक के बीच में इस डिजीज के लिए जो भी हॉस्पिटलाइजेशन होगा वो कवर नहीं होगा तो वो भी आपको देखना पड़ेगा कई कंपनी अगर आप मेडिकल करवाएंगे तो ये जो प्री एक्जिस्टिंग कंडिशन है इसको वेव कर सकती हैं तो वो भी आपको देखना होगा जब अपना हेल्थ प्लान आप चूज करने जाएंगे उसके अलावा दूसरी चीज़ आपको ये देखनी पड़ेगी कि आप जहां रहते हैं क्या जो आपको आपने हेल्थ प्लान लिया है जो कवरेज है कैशलेस का वो अविलेबल है उन मेडिकल फेसिलिटीज में या हॉस्पिटल में जहां पे आप इलाज करवाते हैं तो वो एक दूसरी गौर करने वाली बात होगी उसके बाद जो आपको देखना होगा वो ये देखना होगा कि हेल्थ प्रीमियम जो है वो कितना है और वो कंपेर करें आप लेकिन पहले ये तो जो दो चीजें मैंने आपको बताई हैं वो जरूरी हैं उसके बाद फिर आप प्रीमियम कंपेर करेंगे तभी आप सही तरह से कंपेरजन कर पाएंगे सो ये ये चीजें अध्यान में रखनी होंगी हेल्थ इंशॉरेंस के लिए इसके अलावा जो दूसरी बात इनकी मा सीनर सीटिजन होने के नाते कुछ ऐसे प्लान जहां पर इन्हें टैक्स बेनिफिट भी मिल सकता है क्योंकि ये सवाल भी कई दरशक पूछते हैं हमसे सो benefits जी हां section 80D के तहट आपको 25,000 का benefit मिलता है और अगर senior citizens हैं तो ये बढ़के 30,000 हो जाता है तो वो benefit 2015 के budget में बढ़ गया है 15 से 25,000 हो गया तो वो benefit definitely available है और इसमें दो structure आप कर सकते हैं जब आप senior citizens या अपने परिवार के अन्न सदस्यों को जोड़ना चाहें एक तो family floater plans आते हैं जिसमें आप अपनी सारे परिवार को cover कर सकते हैं एक plan से या तो आप वो structure में ले सकते हैं या फिर आप individually अपने parents के लिए और अपने बचों के अपनी होगी जब आप health plan देने जाएंगे अपने परिवार के लिए अल्राइट यह अपने actually बताया कि family floater भी ले सकते हैं लेकिन family floater को लेकर normally usually यह भी कहा जाता है मोहित अगर अगर अपने parents जो की above 60 हैं उनको अगर इस plan में जोड़ा जाए तो शायद premium ज्यादा पड़े अगर आपको comparison के बाद क्या चीज आपको ज्यादा किफायती है उसके business पर अपना decision ले सकते हैं और अगर कोई combi plan लेना हो तो combi plan लेने के क्या फायदे होते हैं और उसमें कौन-कौन से plan शामिल हो सकते हैं अगर benefits की बात की जाए तो सो एक नया plan जिसे आपने बोला स्वाती combi plan जो है यह एक तरह का plan है जिसमें आप अपना medical insurance और term insurance को combine कर सकते हैं तो इसमें यह यह plan जो है एक health insurance company और life insurance company मिलके यह product बनाती है और customer को देती हैं फाइदे इसके यह हैं basically कि अगर आपने एक combi plan लिया तो अगर आपको hospitalization है तो वो भी cover रहेगा और अगर इसके अलावा आपको कोई you know term insurance के लिए अगर अगर आप जीवित नहीं रहते हैं तो वो भी आपको covered रहेगा term insurance के द्वारा जो आपके परिवार की साहता करेगा ओके तो all right कमलेश आपके लिए actually काफी ज्यादा options बताएं हैं अब मोहितने के आप कैसे अपने मा के लिए एक अच्छा medical policy ले सकते हैं और जो उनका existing जो उनकी कोई बिमारी है वो भी उसमें अच्छे से mention करके आप एक plan के लिए आगे जरूर पर सकते हैं सवाल लेते हैं हमारे पास सरतलां से शंकर शर्मा का भी सवाल आया है शंकर इंफाक्ट काफी यंग है पच्ची साल के हैं और अभी से इन्होंने डिसाइड किया है कि एक term plan लेना चाहते हैं जो कि एक बहुत अच्छा move है पांच लाका health insurance भी इंफाक्ट लेना चाहते हैं तो कौन सी policy ऐसे इन्हें मिल सकती है जिनमें ये दोनों plan शामिल हो तो शंकर का सवाल वाजब भी है और कई ऐसे दर्शकों का सवाल भी होता है जो कि two in one policy उन्हें कोई मिल जाए जिसका शायद आपने इसे पिछले सवाल में भी mention किया था कि कौन भी plan ले तो काफी better साबित हो सकता है तो क्या शंकर बींग यंग most importantly और क्यूंकि अभी student है शायद इनके पास एक constant जरिया नहीं होगा income का तो इनके लिए एक ऐसा कोई plan है जो इनके तमाम requirements पूरी कर पाएं जी एक बात स्वाती इसमें समझना बड़ी जरूरी होगी शंकर जी के लिए कि जो term insurance है या जीवन बीमा जो हम लेते हैं pure protection plan इसका सवाल आपके income के उपर है कि आपके income कितनी है और आपके उपर dependence है क्या क्योंकि अगर आप नहीं रहेंगे और वो income अगर बंद हो जाएगी तो जो आपके dependence हैं उनके लिए ये insurance plan बनाये जाते हैं students के लिए अगर वो इसके अलावा और कुछ काम नहीं कर रहे हैं या कुछ उनकी income नहीं है तो mostly insurance companies पहले ये देखती हैं कि क्या उनके parents के पास परयापत insurance है कि नहीं और एक बार अगर उनके parents के पास परयापत insurance हैं उस उसके बाद students को term cover के लिए देखा जाता है so वो हर company decide करेगी on the basis of उनकी guidelines के ओपर लेकिन जो health insurance के बारे मैंनोंने बात करी है जो मैंने जैसा कि बताया कि definitely health insurance उनके लिए या तो एक family floater plan में जो उनके पूरे परिवार के लिए लिए लिया जा सकता है और उसमें एक member बन सकते हैं और जो बाते मैंने और बोली पिछले प्रशन के जवाब में कि इसमें आपको देखना पड़ेगा कि आपको क्या-क्या coverage मिल रहा है और उसके basis पे आप अपना premium compare करके एक अच्छा health plan ले सकते हैं ओल्राइट मुएत इनफाक्ट online term plan खरीदने की भी सलहा दी जाती है कहते हैं कि वो सस्ता पड़ता है कई लोगों में actually जिजग होती है चक होती है कि online खरीदेंगे कुछ गड़बड़ी हो गई तो क्या हो जाए तो किन बातों क्या धान रखना चाहें online क्योंकि offline जब हम भर रहे होते हैं तो शायद किसी ना किसी की मदद से उसको भरा जा सकता है online में क्या साफधानिया बरते हैं ओनलाइन में किसी भी insurance plan खरीदने में सबसे पहली जरूरी चीज़ यह है कि जो भी आप से सवाल पूछे गए हैं उनका जितना आप सही जवाब दे सकते हैं दें विकाज उसके basis पे ही company जो है वो decide करती है कि इनको insurance मिलना चाहिए और कितना मिलना चाहिए तो पहली जो जरूरी बात है कि आप जरूर जितने भी questions पूछे जाएं उनका बिल्कुल सही सही जवाब दें इसके अलावा online plans लेने के अलावा companies ने ऐसी facility भी करी है कि अगर आप इसमें आपको कुछ जिजक मैसूद हो रही है या फिर आपको कुछ confusion है तो आप company के call center में phone करके या फिर chat करके उनसे जानकारी ले सकते हैं कि इसके बारे में मैं क्या करूँ जरूरी नहीं है कि उसके लिए face to face conversion जरूरी हो बट conversation जरूरी हो बट आप phone करके या web chat के थू भी जानकारी ले सकते हैं लेकिन ज्यादा तर online plans क्यों term plans इसले लिए जा रहे हैं कि obviously यह किफायती है इनके जो premium rates है वो normal term plans से कम हैं तो अगर आप एक savvy customer है और आप सारी जानका भर सकते हैं online में तो मेरी सला यह रहेगी कि online term plan को ही चूज करें company से जरूर बात करें अगर आपको कुछ भी confusion हो तो all right को भी confusion के time पर किसी किस सलह जरूर ले और company से directly आप बात कर सकते हैं online term plan बढ़ने के लिए यह important point यहाँ पर जरूर बताया है मोहित ने